Morning all the students. आज हम करेंगे फर्स्ट और सेकंड चैप्टर का रिवीजन और उसी के बेस पर आपको नेक्स्ट डे और फिर उसके भी नेक्स्ट डे दो वर्कशीट प्रोवाइड कराई जाएंगी जिसे आपको सॉल्व करना है और इसके लिए भी आपको एक पर्टिकुलर टाइम दिया जाएगा। सबसे पहले हम करेंगे पार्ट एक का रिवीजन जिसका नाम था विनय, जो मैं आपको अच्छे से रीड करवा चुकी हूँ, समझा चुकी हूँ और आप लोगों ने उसे आई थिंक लर्न भी कर लिया होगा। लेकिन फिर भी हम आज रिवीजन करेंगे जिससे हम अपना जो टेस्ट है, जो वर्कशीट में आपको करके दिखाना है, वो आप अच्छे से उसके लिए प्रिपेयर हो जाएं। तो हम स्टार्ट करेंगे शब्दार्थ से। शब्दार्थ में सबसे पहला वर्ड है हमारा विनय। विनय का अर्थ आपको बताया था मैंने, विनय का अर्थ होता है प्रार्थना। आप जब भी मंदिर में जाते हैं तो प्रे करते हैं, उसी को हम हिंदी में बोलते हैं विनय या प्रार्थना। उसके बाद है हमारे पास कामना। कामना का अर्थ होता है इच्छा। आप सभी को पता है ना, सबकी कोई ना कोई विशेज़ होती हैं, उन्हीं विशेज़ को हम हिंदी में बोलते हैं इच्छा या कामना। उसके बाद है हमारे पास यश। यश का अर्थ होता है बड़ाई या कीर्ति। जैसा कि मैंने आपको समझाया था, जो हमने कविता पढ़ी थी उस कविता में यही बताया था कि जो कवि हैं उनको अपने लिए यश की कामना बिल्कुल भी नहीं है। वो नहीं चाहते कि उन्हें कोई बढ़ाई या कीर्ति मिले या उनकी कोई बहुत ज़्यादा तारीफ़ करे। फिर है हमारे पास पद। पद का अर्थ होता है ओहदा या पैर। इसके दो अर्थ हैं। पहला है ओहदा। ओहदा मतलब कोई पोस्ट, कोई इंसान किसी अच्छे पोस्ट पर है यानी पद पर है तो हम उसे ओहदे के रूप में ले सकते हैं। इसके बाद है हमारा पैर। पद का अर्थ पैर भी है। पैर तो आप सभी लोग जानते ही हैं। फिर है हमारे पास सर्वस्व। सर्वस्व का अर्थ होता है सब कुछ। आप लोगों को पता है सर्वस्व का अर्थ होता है सब कुछ। अब है हमारे पास पर। पर का मतलब होता है दूसरे लोग। और इसी के बाद है हमारे पास हित। हित का अर्थ होता है भलाई। इसी तरीके से एक नया वर्ड बनता है परहित, जो पर और हित से मिलकर बनता है। इसका मतलब होता है दूसरे लोगों की भलाई या दूसरों की भलाई। अगर आप किसी दूसरे के लिए बहुत अच्छा काम करते हो, दूसरों की भलाई करते हो, तो उसे हम बोलते हैं परहित। फिर है हमारे पास हर्ष। हर्ष का अर्थ होता है खुशी। अब हमारे पास कुछ मौखिक प्रश्न हैं, जिसमें कि पहला है, बच्चे हाथ जोड़कर किससे प्रार्थना कर रहे हैं? सभी को पता है बच्चे हाथ जोड़कर किससे प्रार्थना कर रहे हैं? सूरज से।
इसके बाद है बात, बालकों के मन में किस किस बात की कामना नहीं है। तो बालकों के मन में किस बात की कामना नहीं है? धन की, यश की, पद की और सर्वस्व की। जैसा कि आप सभी को मैं पहले पढ़ा चुकी हूँ, लेकिन आप सभी को ये लर्न भी करना है, इसलिए हम आज ये रिवीजन कर रहे हैं। इसके बाद है हमारे पास सही उत्तर के सामने सही का निशान लगाएँ, जिसमें फर्स्ट वाला है बच्चे की कामना क्या है। इसमें आपके पास फोर ऑप्शंस हैं, उन फोर ऑप्शंस में से आपको किसी एक पर टिक करना है। तो आपको क्या पूछा गया है, बच्चे की कामना क्या है, मतलब बच्चे की इच्छा क्या है। तो बच्चे की कामना या इच्छा है धन की, विद्या की, पद की या फिर देश सेवा की। धन की कामना थी नहीं, ना विद्या की थी, ना पद की थी, तो फिर किसकी थी? देश सेवा की। तो इसका मतलब बच्चे की कामना क्या है? देश सेवा की। अब है हमारे पास बच्चे क्या नहीं भूलना चाहते हैं। तो जैसे कि आपको पता है, खेलना, पढ़ना, माता पिता को या फिर उपयुक्त सभी। तो हमें किस पर टिक लगाना है? माता पिता को, क्योंकि बच्चे माता पिता को नहीं भूलना चाहते हैं। अब है हमारे पास निम्नलिखित पंक्तियाँ पूरी कीजिए। आपको जो सेंटेंस है वो इनकम्प्लीट दिखेगा और उसी को आपको कंप्लीट करके लिखना है। इसी का मतलब है निम्नलिखित पंक्तियाँ पूरी कीजिए। जो आपको लाइंस दी गई हैं उनको आपको कंप्लीट करना है। तो फर्स्ट वाला है, बस केवल है यही कामना सेवा करूँ। तो जहाँ पे आपको डैश दिखता है वहाँ पे आपको लिखना है देश की अपने। ये लाइन हमारी अब कंप्लीट हो गई। बस केवल है यही कामना सेवा करूँ देश की अपने। अगला है हमारे पास, मात पिता को कभी न भूलूं सदा करूँ करूँ सदा उनकी पद पूजा। मात पिता को कभी न भूलूं करूँ सदा उनकी पद पूजा। तो आपको स, करूँ सदा के बाद जितना भी आपको खाली स्थान दिख रहा है उसको आपको कंप्लीट करके उसे फिल करना है। अब है हमारे पास नहीं कामना डैश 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 है यश की। तो आपको आगे इसमें क्या लिखना है, डैश की जगह धन की मन में नहीं कामना। ये आपको अच्छे से लर्न करना है और इसी के बेस पर आपकी जो वर्कशीट प्रिपेयर करके आपको मिल दी जाएगी आपको वो सॉल्व करना है और उसे फिल करके मुझे दिखाना है। अब है हमारे पास निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए। तो इसमें फर्स्ट वाला है, पहली कामना कौन सी है? पहली कामना कौन सी है? तो पहली कामना कौन सी थी? पहली कामना अपने देश की सेवा करने की है। पहली कामना जो है अपने देश की सेवा करने की है। ये आपको अच्छे से लर्न करना है, प्रॉपरली रीड करना है, लर्न करना है और अपनी अपनी कॉपी में लिख करके प्रैक्टिस भी करनी है रोज़।
आगे है, बालक अपने माता पिता के बारे में ईश्वर से क्या कह रहे हैं? बालक अपने माता पिता को कभी न भूलने और सदा उनकी पूजा करने को कह रहे हैं। बालक अपने माता पिता को कभी न भूलने और सदा उनकी पूजा करने को कह रहे हैं। इसके बाद है हमारे पास विनय को और क्या कहते हैं? विनय को और क्या कहते हैं? विनय को कहते हैं विनती और प्रार्थना। अब है हमारे पास शब्द बनाइए। आपको दिख रहा होगा जो दो हमारे पास तीन अक्षर हैं। तीन अक्षरों में जो ध और म है वो एक ही लाइन में है और जो न दिया हुआ है वो उन दोनों के बीच में दिया हुआ है और थोड़ा सा दूर भी है। तो हमें क्या करना है? हमें पहला वाला अक्षर और जो बीच वाला अक्षर है उसको जोड़ करके हमें एक नया शब्द बनाना है। जैसे कि हमारे पास पहले द है, ध, उसके बाद हमारे पास है म, उसी के नीचे, लेकिन इन दोनों के बीच में आगे लिखा हुआ जो अक्षर है वो है न। तो हमें क्या करना है, ध और न को मिला के बनाएँगे हम ध न धन। इसी तरीके से हमारा दूसरा शब्द बनेगा जो है म न मन। इसी तरीके से जो आपका ख वाला दिया हुआ है, ख में आपको दिया हुआ है ज और प, जो कि एक लाइन में है, और ग थोड़ी सी दूरी पर अलग से लिखा हुआ है। तो आपको क्या करना है, ज और ग को मिला करके बनाना है ज ग जग। उसी तरीके से आपको बनाना है प ग पग। अब हमारे पास दी हुई है पर्यायवाची की परिभाषा। पर्यायवाची आपको पता है क्या होते हैं? वे अनेक शब्द जो एक ही अर्थ को व्यक्त करते हैं पर्यायवाची शब्द कहलाते हैं। मतलब कि वे वे अनेक शब्द जो एक ही अर्थ को प्रकट करते हैं, जैसे कि हम सूर्य को रवि, दिनकर, भास्कर, दिवाकर इस तरीके से बोल सकते हैं। उसी तरीके से कई शब्दों के अनेक अर्थ होते हैं, उन्हीं को हम बोलते हैं पर्यायवाची शब्द। अब हमारे पास कुछ पर्यायवाची शब्द दिए हुए हैं, जिसमें फर्स्ट वाला है यश। यश का अर्थ होता है कीर्ति। फिर हमें दिया हुआ है धन धन। धन का मतलब होता है मनी, पैसा, ये सारी चीज़ें। तो इसको हम हिंदी में और क्या बोल सकते हैं? दौलत। आप लोगों ने सुना भी होगा धन दौलत, तो धन को हम दौलत भी बोल सकते हैं। आगे हमारे पास दिया हुआ है देश। देश का अर्थ होता है राष्ट्र। देश को हम और क्या बोल सकते हैं? राष्ट्र। फिर है हमारे पास सेवा। सेवा को हम और क्या बोल सकते हैं? सेवा को हम बोल सकते हैं परिचर्या।
अब हमारे पास दिए हुए हैं संज्ञा की परिभाषा। संज्ञा की परिभाषा आप सभी को पता ही है क्या होती है। किसी प्राणी, वस्तु, स्थान या भाव के नाम को संज्ञा कहते हैं। जैसा कि आप सभी को पता है, दुनिया में अगर कोई भी चीज़ है और उसका नाम है तो वो संज्ञा कहलाती है। जैसे कि हमारी कॉपी, हमारा खुद का नाम, किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान, भाव, गुण आदि के नाम को हम संज्ञा के रूप में ले सकते हैं। अब दुनिया में बहुत ही कम ऐसी चीज़ें होती हैं जिनका कोई नाम ही नहीं होता, या मुझे तो नहीं लगता ऐसी कोई चीज़ है जिसका कोई नाम ना हो। तो दुनिया में कोई भी चीज़ है तो वो क्या है? संज्ञा है। अब हमारे पास क्या है? कुछ संज्ञा शब्द हैं जो हमारे पाठ में आए हुए हैं। तो, तो सबसे पहला हमारे पास क्या दिखा हुआ है? धन धन। फिर हमारे पास है मात, पिता, देश, यश। इसी तरीके से बहुत सारे संज्ञा शब्द हमारे इस पाठ में थे, पर हमने कुछ ही शब्द यहाँ पे लिए हैं क्योंकि हमें सिर्फ पांच शब्द लिखने थे, तो हमने सिर्फ पांच लिखे हैं। अब हमारे पास है दिए गए शब्दों को पढ़िए और वाक्य बनाइए। तो हमारे पास पहला जो शब्द है वो है हर्ष। हर्ष का अर्थ होता है खुशी। तो उसका सेंटेंस हमने क्या बनाया? मुझे बहुत हर्ष है कि तुम पास हो गए। इसका मतलब मुझे बहुत खुशी है कि तुम पास हो गए। आगे हमें दिया हुआ है काम। मुझे आज बहुत काम है, या मेरे पास आज बहुत सारा काम है, मैंने सारा काम कर लिया है। बस ये काम जो शब्द है वो हमारे सेंटेंस में आना चाहिए और हमारा सेंटेंस मीनिंगफुल बनना चाहिए। उसी के बेस पर हमारा जो है सेंटेंस बनता है। आप कुछ और सेंटेंस भी बना सकते हो, ज़रूरी नहीं मैंने जो आपको करवाया आप वही सेंटेंस लिखें, आप कुछ और सेंटेंस बना के भी इसमें लिख सकते हैं। अगला है हमारे पास हथेली। तुम्हारी हथेली बहुत गर्म है। क्या लिखा हुआ है? तुम्हारी हथेली बहुत गर्म है। इसी के साथ हमारा पार्ट एक का रिवीजन जो है ख़त्म होता है। अब हम पार्ट दो की ओर चलते हैं। पार्ट दो में सबसे पहले हमारे पास है शब्दार्थ। शब्दार्थ में सबसे पहला शब्द हमको दिया हुआ है कुल्फ़ी। कुल्फ़ी सभी को पता है क्या होती है, बर्फ़ से बनी एक प्रकार की आइसक्रीम होती है कुल्फ़ी। फिर है हमारे पास धोना। धोना का अर्थ होता है साफ करना। अब है स्कूल। स्कूल का मतलब होता है विद्यालय। स्कूल को हम विद्यालय, पाठशाला और भी कई नामों से इसे बोल सकते हैं, बट हमने क्या याद किया है? विद्यालय। आप विद्यालय भी लिख सकते हैं, पाठशाला भी लिख सकते हैं, ठीक है। अब है हमारे पास अगला जो शब्द है समारोह। समारोह का अर्थ होता है आयोजन। आपको पता है स्कूल में कोई भी प्रोग्राम होता है, कोई फंक्शन होता है, तो उसे भी हम उसे हम हिंदी में क्या बोलते हैं? समारोह या आयोजन। तो समारोह का जो दूसरा अर्थ निकल के आया वो क्या है? आयोजन।
अब है हमारे पास चहकना। चहकना मतलब होता है झूमना। जब कोई इंसान बहुत ज़्यादा खुश होता है तो वो इधर उधर झूम झूम कर चहकने लगता है, उसी को हम बोलते हैं झूमना। अब है हमारे पास मुख्याध्यापिका। मुख्याध्यापिका का अर्थ होता है प्रधान अध्यापिका, यानी कि जो हमारी प्रिंसिपल मैम हैं उनको हम क्या बोलेंगे? प्रधान अध्यापिका। अब हमारे पास है मौखिक प्रश्नोत्तर। मौखिक प्रश्नोत्तर में सबसे पहला जो है हमारे पास है, मंजू नल पर क्या कर रही थी? तो मंजू नल पर क्या कर रही थी? गुड़िया के कपड़े धो रही थी। अब हमारे पास है बाहर कौन आया? बाहर कौन आया था? बाहर आया था कुल्फ़ी वाला। तो हमको इसका आंसर क्या देना है? कुल्फ़ी वाला। अब है हमारे पास सही उत्तर के सामने सही का निशान लगाएं। मंजू ने कितने रुपए की कुल्फ़ी खरीदी? तो इसमें क्या आएगा? दो, तीन, पाँच या चार। तो क्या आएगा? कितने रुपए की कुल्फ़ी खरीदी थी मंजू ने? पाँच रुपए की। अब हमारे पास है मंजू ने कितनी कुल्फ़ी खरीदी? मंजू ने कितनी कुल्फ़ी खरीदी थी? एक, चार, पाँच या सॉरी दो, चार, पाँच या फिर एक। तो आपको किस पर टिक करना है? एक पर, क्योंकि मंजू ने तो एक ही कुल्फ़ी खरीदी थी। अब है हमारे पास मंजू किसके कपड़े धो रही थी? तो मंजू किसके कपड़े धो रही थी? अपने, माँ के, गुड़िया के या फिर भाई के। तो आपको किस पर टिक लगाना है? गुड़िया के, क्योंकि मंजू गुड़िया के कपड़े धो रही थी। अब हमारे पास है किसने कहा, किससे कहा। तो सबसे पहला जो है हमारे पास है मंजू गुड़िया के कपड़े धो चुकी। इसमें आपको क्या करना है, आपने देखा कि दोनों तरफ इसमें इन्वर्टेड कॉमा लगा हुआ है, सेंटेंस शुरू होने से पहले और सेंटेंस शुरू हो, ख़त्म होने के बाद। इन्वर्टेड कॉमा कब लगाया जाता है? ये वाला जब किसी के द्वारा कही गई बात को कोई तीसरा पर्सन बोलता है या बताता है। जैसे कि अभी हमसे पूछा जा रहा है ना, ये एक अलग से एक सेंटेंस है, ये हमसे पूछा जा रहा है, इसलिए इसे हमने, हम इसे इन्वर्टेड कॉमा में देख सकते हैं। अब हम, हम हमसे क्या पूछा जा रहा है कि मंजू गुड़िया के कपड़े धो चुकी, ये किसने कहा था, ये बात किसने कही? माँ ने। और किससे कही? मंजू से। किसी ने नहीं, मैं ही खरीद कर लाई हूँ। तो किसने कहा ये? मंजू ने। और किससे कहा? माँ से। अब है देखो कैसी मीठी तान, ये क्या था? गाना था जो कि मंजू ने गाया था अपने स्कूल में, और वो गाते गाते रुक गई थी क्योंकि उसका गला ख़राब हो गया था सुबह तक, और क्योंकि उसने एक दिन पहले कुल्फ़ी खाई थी। तो किसने कहा था ये? मंजू ने। और किससे कहा था? सभी से।
इसके बाद है हमारे पास खाली स्थान। खाली स्थान में आपको दिख रहा है हेल्प बॉक्स दिया हुआ है। उस हेल्प बॉक्स के बेस पर ही आपको क्या करना है, छांटना है अपने आंसर्स को और फिल करना है। अब सबसे पहला जो दिया हुआ है इसमें, बाज़ार की डैश चीज़ें खाने से तुम्हारा गला खरा डैश खराब हो जाएगा। तो बाज़ार की कैसी चीज़ें, गंदी चीज़ें खाने से क्या ख़राब हो जाएगा, गला ख़राब हो जाएगा। तो आपको गंदी और गला फर्स्ट वाले सेंटेंस में फिल करना है। अब है हमारे पास उसे डैश आने लगी। उसे क्या आने लगी, खांसी आने लगी। दीदी बाज़ार की डैश खाने से मेरा डैश ख़राब हो गया है। तो इसमें क्या आएगा, सबसे पहले कुल्फ़ी और उसके बाद गला। क्योंकि क्या खाई थी उसने, मंजू ने कुल्फ़ी खाई थी और क्या ख़राब हो गया था, गला ख़राब हो गया था। इसका सिर डैश रहा है। सिर क्या रहा था उसका, दुख रहा था। तो क्या लिखेंगे, इसका सिर दुख रहा है। बाकी सब बच्चे डैश करेंगे, क्या करेंगे, समारोह करेंगे। मंजू डैश से घर चली गई। कहाँ से घर चली गई, स्कूल से घर चली गई। बेटी सॉरी अधूरे वाक्य पूरे कीजिए। अधूरे वाक्य पूरे करने हैं आपको इसमें, यानी कि जो मैंने आपको फर्स्ट चैप्टर में कराया था, जो इनकम्प्लीट सेंटेंस है उसे आपको कंप्लीट करना है। तो सबसे पहले है इन्वर्टेड कॉमा, बेटी बाज़ार की गंदी चीज़ें खाने से तुम्हारा गला ख़राब हो जाएगा। बाज़ार की गंदी चीज़ें से खाने से क्या होगा, तुम्हारा गला ख़राब हो जाएगा। अगला है समारोह की खुशी में क्या हो रहा था, इधर उधर चहक रहे थे। कौन चहक रहे थे, बच्चे चहक रहे थे इधर उधर। मुख्याध्यापिका ने उससे पूछा, तुम्हें क्या हो गया मंजू? जब मंजू को एकदम खांसी आने लगी, उसको गले में दर्द होने लगा, तो उससे मुख्याध्यापिका ने क्या पूछा कि तुम्हें क्या हो गया मंजू? दीदी बाजार की कुल्फ़ी खाने से मेरा गला खराब हो गया है। तो उन्होंने उसने क्या बोला बताया फिर कि दीदी बाजार की कुल्फ़ी खाने से क्या हो गया है, मेरा गला खराब हो गया है। मंजू माँ की गोद में बैठकर बोली, अब मैं बाजार की कुल्फ़ी कभी नहीं खाऊंगी। मंजू माँ की गोद में बैठकर क्या बोली कि अब मैं बाजार की कुल्फ़ी कभी नहीं खाऊंगी। अब है हमारे पास प्रश्न उत्तर। प्रश्न उत्तर में सबसे पहला प्रश्न है, मंजू ने कौन सा गाना गाया? मंजू ने गाया, देखो कैसी मीठी तान, जय जय भारत देश महान। मंजू ने क्या गाना गाया था? देखो कैसी मीठी तान, जय जय भारत देश महान। अगला है हमारे पास, गाते गाते मंजू का गला क्यों रुक गया? क्योंकि बाजार की कुल्फ़ी खाने से मंजू का गला खराब हो गया, इसलिए वो गाते गाते रुक गई, उसके गले में दर्द होने लगा।
अब है हमारे पास मंजू स्कूल से घर क्यों चली गई? मंजू घर इसलिए आ गई क्योंकि उसका सिर दुख रहा था। क्या हो रहा था उसे? उसका सिर दुख रहा था। माँ की गोद में बैठकर मंजू ने क्या कहा? मंजू ने कहा, अब मैं बाज़ार की कुल्फ़ी कभी नहीं खाऊँगी। उसने बोला कि अब मैं बाज़ार की कुल्फ़ी कभी नहीं खाऊँगी। सेकंड चैप्टर में आगे हमको दिया हुआ है, पाठ में आए शब्दों के विलोम शब्द लिखिए। विलोम शब्द आप सभी को पता है, जो उल्टे अर्थ वाले शब्द होते हैं उन्हें हम विलोम शब्द बोलते हैं। जैसे कि सबसे पहला जो है हमारे पास है बाहर। बाहर का क्या होगा? अंदर। बाहर कोई इंसान जब बाहर होगा, उसका उल्टा अगर वो अंदर आ जाए तो उसके उसे हम क्या बोलेंगे? बाहर का अंदर। इसी तरीके से हमारा जो अगला वर्ड है वो है खरीदना। खरीदना का उल्टा हो जाएगा बेचना। फिर है हमारे पास पास। पास का उल्टा हो जाएगा दूर। फिर है गंदी। गंदी का उल्टा हो जाएगा साफ। अगला है खुशी। खुशी का होगा गम और ख़राब का होगा अच्छा। अब हमारे पास दिया हुआ है उदाहरण देखकर शब्दों के वर्णों को अलग-अलग करिए। तो आपको क्या करना है, जो आपको शब्दों के जो अक्षर हैं उनको अलग-अलग करना है, यानी उनके वर्णों को। सबसे पहला जो है हमारे पास दिया हुआ है भारत। भारत में सबसे पहले क्या किया, भ लिखा। भ के बाद जो आ की मात्रा लगी हुई है उसमें हमने प्लस लगा करके आ लिख दिया, क्योंकि हमने मात्रा को भी अलग कर दिया तो मात्रा भी एक हमें एक वर्ण के रूप में दिखने लगी। अब हमारे पास है इसके बाद र, तो हमने प्लस र लिख दिया। फिर हमारे पास है त, तो हमने प्लस त लिख दिया। इसी तरीके से आपको जिस पिछली बार समझाया था, आपको इसको अच्छे से अलग-अलग करके इन वर्णों को लिखना है और इसकी प्रैक्टिस करनी है अच्छे से। अब हमारे पास दिया हुआ है र का सही रूप लिखकर शब्द पूरे करिए। तो सबसे पहला हमको दिया हुआ है प्रकाश। र में जो मात्राएं हैं, एक ऊपर की ओर है और एक नीचे की ओर है, तो नीचे की ओर वाली जो मात्रा है वो हमें सबसे पहले दिखाई दे रही है। तो सबसे पहला जो वर्ड हमको दिया हुआ है वो है प्रकाश। प्रकाश तो हमें फॉर एग्जाम्पल के रूप में दिया हुआ है, लेकिन हमको जो बनाने हैं वो अलग वर्ड्स हैं, जैसे कि पेम, पिय और कोत। तो ये वर्ड तो मीनिंगफुल लग ही नहीं रहे, क्योंकि पेम कोई वर्ड होता ही नहीं है, प्रेम होता है। जैसे ही हम प में ये मात्रा पुट करेंगे तो हमको क्या मिल जाएगा, प हो, प्रे, प, पे हो जाएगा हमारा प्रे, और इसको हम पूरा पढ़ेंगे तो क्या हो जाएगा, प्रेम। प्रेम का अर्थ होता है प्यार या स्नेह। इसी तरीके से हमारे जो वर्ड्स हैं बाकी के दो, वो भी इसी तरीके से हम बना देंगे तो हो जाएगा सेकंड वाला प्रिय और थर्ड वाला हो जाएगा क्रोध।
अब हमारे पास है अगला कर्म। कर्म में हमने देखा कि जो अगला वाला जो वर्ण है यानी अक्षर है, पहले वाले वर्ण पे नहीं यानी दूसरे वाले वर्ण पे हमने र की मात्रा को पुट किया। इसी तरीके से हमें क्या करना है, अगले हमें जितने भी वर्ड दिए हुए हैं ना, उसमें हमें नेक्स्ट वाले वर्ण पे यानी अक्षर पे हमको वो मात्रा पुट करनी है यानी लगानी है। तो हम क्या करेंगे, हम अब हमें पहला जो वर्ड दिया हुआ है वो है हमारा सूर्य। तो सूर्य तो कोई वर्ड होता ही नहीं है, लेकिन हम जैसे ही य पे र की मात्रा लगाएंगे तो ये बन जाएगा सूर्य। इसी तरीके से काय और गव हमारे बन जाएंगे कार्य और गर्व। अब हमारे पास है एक से अनेक बनाएं। अब हमारा जो एक व, जो, जो कोई भी हमारा अगर कोई चीज़ वस्तु एक है और हमें एक से अनेक बनाने हैं तो इसमें सबसे सिंपल फॉर्मूला है कि हमें उसे पहले पढ़ के देखना है। उस पर जिस मात्रा का स्वर आता है हम लास्ट में वही मात्रा को पुट कर देते हैं। अब सबसे पहले जैसे कि हमें दिया हुआ है कपड़ा, तो कपड़ा में क्या हुआ, हमने ड़ पे जो आ की मात्रा लगी हुई है उसे हमने हटा दिया वहाँ से और उसके ऋणा के ऊपर हमने एक ही मात्रा लगा दी तो बन गया कपड़े। बहुत सिंपल है ये। इसी तरीके से कमरा का बन गया कमरे, खुशी का बन गया खुशियाँ और बच्चा का बन गया बच्चे। तो आपको क्या करना है, अब हमारा सेकंड चैप्टर का भी रिवीजन ख़त्म हुआ। आपको ये दोनों चैप्टर के रिवीजन अच्छे से करना है और इन्हें लर्न करना है और पाठ एक विनती की पोयम की आपको एट लाइंस लर्न करके रखनी है अच्छे से। वो आपके एग्ज़ाम में भी आती हैं और आपके टेस्ट में भी आती हैं, इसलिए आपको अच्छे से उसे लर्न करना है। तो आज हम इतना ही पढ़ेंगे और मिलते हैं फिर हम अगले दिन एक नई वर्कशीट के साथ।